नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे स्कैल्पिंग कैसे किया जाना चाहिए और कैसे किया जाता है। स्कैल्पिंग जो है एक्चुअली होती है एक ही कैंडल स्टिक को ट्रेड करना है, इसको बोलते हैं स्कैल्पिंग करना। मतलब एक ही जो है ना कैंडल में आप जो एंट्री मारो और इसी एक ही कैंडल में जितना प्रॉफिट हो लेके निकलो, ठीक है, इसको कहते हैं स्कैल्पिंग। ठीक है, दो चार कैंडल ट्रेड करने लगोगे तो फिर ट्रेडिंग कहते हैं उसको। तो आपको जो है एक ही कैंडल स्टिक में जो है आपको एंट्री मारना है, एक ही कैंडल में जो है पैसे जो भी कमाना है चार सौ पाँच सौ हज़ार निकल लेना है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं स्कैल्पिंग। तो इसको पकड़ेंगे कैसे भाई, ये देखो इतना बड़ा सा, ये देखो इतना बड़ा कैंडल बना और इसमें बहुत ही अच्छा स्कैल्पिंग का मौका था scalper के लिए। यहाँ पे एंट्री मारता और यहाँ पे घुसता। चलिए मैं इस चीज़ को समझाता हूँ कि कैसे scalper किया जाता है, scalper कैसे बनोगे आप, ठीक है। देखो यूँ तो मैंने आपको बता रखा है कि जब ये रेंजिंग मार्केट में हो और इसको जैसे ब्रेक करे तो ब्रेक जैसे ही करने लगे यहाँ पे आप एंट्री मार दो। एक एक रास्ता तो ये कहता है, क्योंकि ये जो है ऑलरेडी हमने जो है ये ट्रेंड लाइन खींच के रखा हुआ है, इस तरह से करे तो आप यहाँ पे ट्रेंड लाइन खींच लो और इसको जैसे ब्रेक करे तब एंट्री मारो। पहला रास्ता ये बता रहा है। दूसरा रास्ता यहाँ पे बता रहा है, यहाँ देखो ये कौन सा कैंडल है भाई, ये देखो यहाँ पे ये है हथौड़ा वाला कैंडल, देख रहे हो हैमर कैंडल स्टिक बनाया है, हैमर कैंडल स्टिक बनाया। उसके बाद ये ग्रीन बनाना, इसका हायर से जैसे ही ऊपर उठने लगे तो यहाँ पे एंट्री मार लो, ये बता रहा है। और तीसरा जो है यहाँ पे देखो, तीसरा ये जो ऊपर से गिरता हुआ आया है, यहाँ से ही एंट्री ले सकते हो। यहाँ पे ये जो तीसरा फार्मूला बता रहा हूँ, यहाँ से देखो डाउन ट्रेन में है, डाउन ट्रेन के बाद यहाँ पे एक तरीके से इन्वर्टेड हैमर बनाया है, देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे देखो ये देखो ये इन्वर्टेड हैमर बनाया हुआ है। उसके बाद से इसका हाई लगाया, यहाँ भी फिर इसने हैमर बना दिया, देख सकते हो ना। तो अगर आप यहाँ पे एंट्री ना मारना चाहो तो यहाँ पे देखो कितना मस्त का हैमर बनाया है। मस्त वाला हैमर कैसे बनता है, जब ऊपर में शेडो नहीं हो और नीचे ही लंबा सा शेडो हो, उसको बोलते हैं ज़्यादा हैमर, बड़ा मतलब बुलिश हैमर बोलते हैं, बोलते हैं नंबर वन का हैमर, ठीक है, एकदम हथौड़ा जैसा है। यहाँ पे एंट्री मार सकते थे। और ये वाला जो इसका स्टॉपलेस होगा, ये पूंछ जहाँ तक है ना उसका नीचे जाने लगे तब स्टॉपलेस समझ लो होगा। यहाँ पे आपको स्टॉपलॉस लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो इसके बाद वाला जितने भी कैंडल्स बने हैं यहाँ पे किसी ने भी इसको यहाँ पे हिट नहीं किया है। आपका स्टॉपलेस यहाँ लगा रहता है तो यहाँ पे आपको किसी ने भी नहीं किया है, नीचे ऊपर गया, यहाँ पे फिर थोड़ा सा जो है बनाया एक स्टिक, उसके बाद नीचे ऊपर गया, लेकिन इसके स्टॉप लॉस को यहाँ पे इसने काटा नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ भी एंट्री मार सकते थे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। या फिर देखो यहाँ पे एक और यहाँ पे बनाया है, ये एंगल्फिंग, बुलिश एंगल्फिंग यहाँ पे बनाया, देखो इस कैंडल स्टिक से बुलिश एंगल्फिंग, यहाँ पे इतने सारे यहाँ पे इशारे दे रहे हैं चार्ट और कैंडल्स। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि भाई ये जो है ना ये बुलिश का इशारा दे रहा है, ठीक है। यहाँ भी देखो एक हैमर का बनना, उसके बाद यहाँ पे एंगल्फिंग बनना, बुलिश एंगल्फिंग, ठीक है। ये मतलब बुलिश एंगल्फिंग किसको बोलते हैं, लाल के बाद जो हरा वाला पूरा इसको निगलते हुए बन जाए तो बुलिश एंगल्फिंग। और यहाँ पे शेडो भी लंबा है तो एक तरीके से ये इन्वर्टेड हैमर भी बना दिया है। तो इसके बाद वाला भी कैंडल देखो कुछ इस तरीके से बनाया, सेलर ने हालांकि जोर लगाया है यहाँ पे, देखो रेड बना मतलब सेलर ने यहाँ पे ले गया, लेकिन बायर का हाथ मजबूत होने की वजह से ऊपर ले जाके यहाँ पे बंद करवाया इसने। अब इस तरह से जो है लड़ते झगड़ते जो है सेलर और बायर के बीच में अंत में ऐसा हुआ कि एक बड़ा कैंडल बन गया और बायर जो है इसको बाइंग कर लिए बहुत ज़्यादा। तो इस तरीके से जो है इस चीज़ को आप समझ लो, अगर नहीं समझ रहे हो तो दोस्तों आप लोग कमेंट करना, आपको अच्छी तरीके से हम समझा देंगे। तो कहने का मतलब है कि एक एक कैंडल्स जो है ना कुछ ना कुछ बोल रहा है कि मैं क्या कर रहा हूँ। ये कैंडल्स जो है सेलर और बायर का जो है वो नब्ज बता रहा है कि वो आखिर क्या कर रहे हैं वो लोग, ठीक है, सेलर और बायर। तो सेलर और बायर के अलावा यहाँ पे दूसरा कुछ नहीं होता है। आपको इमेजिन करना है इस कैंडल में सेलर का क्या हाथ रहा, क्या रोल रहा, बायर का क्या रोल रहा, बायर ने ज़्यादा इसमें हावी है कि क्या है, वो सारी चीज़ें आपको एक एक कैंडल में जो है आपको दिमाग लगाना है, ठीक है, सोचना है कि यहाँ पे देखो बायर का ज़्यादा हाथ मजबूत हो रहा है कि सेलर का हो रहा है। तो इस चीज़ को जो है इमेजिन कर करके आपको जो है समझना है। वैसे वैसे मैंने वीडियो एक बना रखा है जिसमें मैंने बताया हुआ है एडवांस कैंडल स्टिक एनालाइज के बारे में, ठीक है। तो ये एडवांस कैंडल कैंडल स्टिक एनालाइज आप सीखोगे तो आप सेलर और बायर के जो हैंड है वो स्ट्रांग है, किसके हैंड स्ट्रांग है, किसके ढीले हैं, ये सारी चीज़ें एक एक कैंडल ही बता रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप सीखने के बाद ये सारी चीज़ें आप समझ में आ जाओगे तो फिर आप अच्छे तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हो, तो ठीक है। तो इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और एक एक कैंडल्स क्या कहता है ये सुनने का कोशिश करेंगे। नमस्कार, बाय बाय दोस्तों।